नमस्कार, मैं प्रिय रंजन और आज की इस एपिसोड में vedanta stock के बारे में डिस्कस करेंगे। शेयर बाजार से ही रिलेटेड एक कोट है जो मुझे मेरे दिल के काफी करीब है कि buy the pain sell the gain. बहुत सारे लोग इस स्टॉक में 220 230 के प्राइस पे पैनिक कर रहे थे, रो रहे थे कि सर मेरा बड़ा अमाउंट इस स्टॉक में फंस चुका है, अब मैं क्या करूं। मैंने सिंपल एक उदाहरण दिया कि इस समय ये स्टॉक यहां से 100% ऊपर जाएगा। वैसे 100% शेयर बाजार में कभी कहना नहीं चाहिए क्योंकि शेयर बाजार को मार्केट ऑफ अनसर्टेनिटी भी कहा जाता है, शेयर बाजार को हम स्टॉक बाजार भी कहते हैं। लेकिन मैं इसीलिए 100% श्योर था क्योंकि इस स्टॉक की जो प्रमोटर की होल्डिंग है वो 100% प्लेज है और अगर वो स्टॉक 200 के नीचे जाता तो जहां पे प्लेज कंपनी ने कर रखा है वहां से मार्क टू मार्केट सेलिंग आती और स्टॉक में एक बड़े ब्रेकडाउन दिखते और ये स्टॉक का अडानी जैसा हाल होता। और मुझे पता है कि प्रमोटर से बड़ा ऑपरेटर नहीं होता है। और आप देखें 220 के नियर अराउंड का जो मार्च का लो था वहां से स्टॉक लगभग डबल हो चुका है। जब हम लोग इस स्टॉक को डिस्कस कर रहे थे तब ये स्टॉक 95 98,000 करोड़ का मार्केट कैप हुआ करता था। इस समय कंपनी का market cap nine, one lakh eighty two thousand crore का है और इस स्टॉक ने वन साइडेड ट्रेंड दिया है और बहुत शानदार ट्रेंड दिया है। इस समय फोर्टीन्थ ईयर के हाई पे ट्रेड करते दिख रहा है, फोर्टीन्थ ईयर के ब्रेकआउट ऑल टाइम हाई के ब्रेकआउट पे ट्रेड करते दिख रहा है। 2008 में लेमन ब्रदर क्राइसिस हुआ था और वो क्रैश सिर्फ इंडिया में ही नहीं ग्लोबल क्रैश था। तब ये स्टॉक में एक बड़ा ब्रेकडाउन हुआ, लोअर प्राइस 65 तक के लेवल्स को टच करे और वहां से देखेंगे 2010-11 में स्टॉक ने all time high near around 492 94 के लेवल्स को टच करें, जो लोअर लेवल से लगभग 600% का गेन था और उसके बाद स्टॉक पूरे ही कंसोलिडेट जोन में रही है। मल्टीपल टाइम इस स्टॉक ने 350 390 के लेवल्स को टच करे, लेकिन पहली नहीं ये दूसरी बार ऐसा हुआ कि स्टॉक 490 पे ट्रेड कर रहा है। तो आगे के व्यूज और ट्रेंड को समझे, बहुत क्वेरी ये आता कि अभी खरीदे क्या, तो मेरे क्या व्यूज हैं उसको समझे इससे पहले प्रीमियम टेलीग्राम को ज्वाइन करें, डिस्क्रिप्शन के लिंक से अकाउंट ओपन करें और दोस्तों में वीडियो जरूर शेयर करेंगे। आज इस स्टॉक में लगभग 7% की तेजी दिखी है और वॉल्यूम अगर आज के देखेंगे तो पाएंगे कि लगभग फोर लाख, फोर करोड़ के आसपास का वॉल्यूम है। इस समय ये स्टॉक one lakh eighty two thousand crore के आसपास के मार्केट कैप पे ट्रेड कर रहा है और इस स्टॉक ने इलेवन रुपीज पर शेयर के डिविडेंड डिक्लेयर करें, जिसका एक्स डेट ट्वेंटी फोर्थ मई यानी ट्वेंटी फोर्थ मई से पहले आप खरीदते हैं तो आप एलिजिबल होंगे। साथ में ही ध्यान रखें ट्वेंटी फिफ्थ मई को इस स्टॉक का क्वार्टरली रिजल्ट आने वाले हैं, तो वो दिन एक बड़ा इवेंट होने वाला है। यहां से आगे के ट्रेंड जो है वो डिसाइड होने वाला है, तो इस दिन को थोड़ा याद रखेंगे। अब इस स्टॉक के चार्ट को देखें, इस स्टॉक ने यहाँ देखेंगे ये 2008 का क्रैश क्रैश रहा था, उसके बाद स्टॉक ने लगभग 60 परसेंट की तेजी दिखाई। उसके बाद 350 एक मेजर रेजिस्टेंस बना और 55 60 एक मेजर सपोर्ट बना। यहाँ भी सपोर्ट, यहाँ भी सपोर्ट, और ये 2008 के क्रैश वाला सपोर्ट है। और मल्टीपल टाइम स्टॉक ने 350 के आसपास के रेजिस्टेंस बनाए। इस समय लगभग लगभग 2022 में ये अप्रैल वाला क्रैश है जब कोरोना हुआ था, ट्रेंड कंटिन्यू करा, लेकिन अगेन उसके बाद एक प्रॉफिट बुकिंग आई और स्टॉक ने 210 के डबल सपोर्ट, डबल बॉटम को बनाया और उसके बाद ऑल टाइम हाई के आसपास दिख रहा है। अब मेरे क्या व्यूज हैं, ये मैंने मंथली टाइम फ्रेम के चार्ट को लगा रखा है। मुझे ऐसा लगता है कि जब भी जब भी इस प्रकार के ब्रेकआउट हो, यहां देखेंगे जब भी इस प्रकार के ब्रेकआउट हो तो पोटेंशियली पोटेंशियली ये वाला जो लेवल है, ये जो सपोर्ट है, ये सपोर्ट यहां से टारगेट बन करके दिखता है, जो नियर अराउंड देखेंगे तो 900 टू 1200 का टारगेट है। तो इस समय ट्रेंड तो काफी स्ट्रांग है ही, वीकनेस तो एक्सपेक्ट नहीं किया जा सकता है। इस समय तब तक वीकनेस नहीं एक्सपेक्ट करेंगे जब तक कि ये स्टॉक 444 के लेवल को ब्रेकडाउन नहीं करे। इस लेवल के नीचे ही एक बड़ा ब्रेकडाउन माना जाएगा। ये कंसोलिडेट जोन है, करंट प्राइस पे ही लेने से बचेंगे, डिप की अपॉर्चुनिटी करेंगे और पोटेंशियली यहां से 650, 800 और उसके बाद 900 टू 1200 तक के लेवल्स भी एज पर टेक्निकल दिख सकता है। तो 444 के नीचे ही वीकनेस है, मेरे व्यूज में स्ट्रांग है। अगर आप शॉर्ट टर्म ट्रेडर हैं तो प्रॉफिट बुक करें। शॉर्ट टर्म ट्रेडर को मैं इसीलिए बुक कर रहा हूं क्योंकि ये फोर्टी चौदह साल का रेजिस्टेंस है और हो सकता है कि एक दो चार पांच दस पंद्रह परसेंट का एक रिट्रेसमेंट ले और फिर कंटिन्यू करे। तो अगर इस रिट्रेसमेंट को आप झेल सकते हैं तो आप होल्ड करें। अगर आप दो चार पांच परसेंट के डाउन ट्रेंड से पैनिक होंगे तो यहां से एग्जिट लें, लेकिन ओवरऑल ट्रेंड स्ट्रांग है, मल्टी ईयर ब्रेकआउट दिख रहा है और ये ट्रेंड कंटिन्यू करते अपर साइड में दिख सकता है। तो आई होप ये वीडियो इंफॉर्मेटिव रहा। Thank you for watching this video.